Intuition powers.
Intuition अंदर से जो आपको फीलिंग आती
नहीं, वो अलग है। देखिए, वो तो हमारी साइकिक सेंसेस है जो हमें प्रिकॉग्निशन करवाती है, किसी के बारे में पॉजिटिव नेगेटिव बारे में पहचान करवाती है, हमें पूर्वाभास करवाती है, ऐसा होता है ना। लेकिन intuition बहुत लंबा चौड़ा साइंस है। intuition का मतलब क्या मालूम है कि universal wisdom, universal knowledge, Akashic records, जो अब तक ब्रह्मांड में जो कुछ है वहाँ पर, अगर आप एक सर्टन ट्रांस स्टेट में आप ट्रैवल कर जाते हैं तो then you can connect to this Akashic record, और फिर जिसके बारे में सोचते हैं आपको उससे रिलेटेड सारी एनर्जी आपके अंदर आकर इंफॉर्मेशन दे रही होती है। अभी मान लीजिए मैं एक साइंटिस्ट हूँ, तो मैं साइंस की खोज कॉन्शियस माइंड से कर रहा हूँ, और करते करते मैं टायर्ड हो रहा हूँ, मैं परेशान हो रहा हूँ, मेरा काम नहीं बन रहा है, लेकिन सडनली मैं एक रिलैक्स स्टेट ऑफ माइंड में सडनली जंप कर जाता हूँ। और वो आपने देखा होगा जितने दुनिया में इन्वेंशन या डिस्कवरीज हुई वो जानबूझ करके नहीं पैदा की गई, कैलकुलेशन करके नहीं पैदा हुई, suddenly it came to their mind.
एकदम से एकदम से या।
जिसके भी अच्छे अच्छे म्यूजिशियंस को आप देखोगे, कोशिश करते कि एक धुन बनाऊं, वो बेचारे लिख करते रहते हैं, फिर फाड़ के फेंक देते हैं, कविता लिखते हैं, कोई उपन्यास लिखते हैं, फाड़ के फेंकते रहते हैं, काम ही दिमाग ही नहीं काम कर रहा है, क्या स्टोरी लिखूं, क्या कविता बनाऊं या क्या संगीत बनाऊं। फिर वो सडनली थक के हार के ऐसे पड़ जाते हैं और अचानक उनकी चेतना ट्रांस कर जाती है, फिर एकदम सडनली माइंड में एक धुन आ जाती है और वो एकदम कर देते हैं, बना देते हैं। तो आपने देखा होगा पुराने समय के जितने अच्छे अच्छे संगीतकार थे ना, उन्होंने ऐसी धुनें बनाई जो आ, जो आकाश से आई, जो कॉन्शियस माइंड से नहीं आई, बता रहा हूँ मैं आपको। इसीलिए वो धुन लाखों बार सुन लो आप, आपको लगता है मैं आज भी नया ही सुन रहा हूँ। और तो, तो होता क्या है कि ये चित्रकार, ये कलाकार, ये संगीतकार, ये जितने भी लोग होते हैं ना, ये सब ट्रांस स्टेट में, ट्रांस में कनेक्ट करने की इनकी एक आदत सी पड़ जाती है कि जैसे होश गुम होके बोलते हैं ना, कहीं गायब हो गए ऐसे। तो ये जो स्थिति आती है ना, वो है कि यूनिवर्सल रिकॉर्ड्स को टैप करना, ये एक कला हर आदमी में आनी चाहिए। तो अगर आप intuition को डेवलप कर लें, यानी कि अपनी हाई सेंसिटिविटी को हायर कर लें, जिसको हम कहते हैं extra sensory perception, higher sensory perception, अगर वो आप डेवलप करें, और वो डेवलप करना नहीं होता, हर आदमी में होती है, हम ध्यान नहीं देते इसलिए वो एक्टिवेट भी नहीं होती, आप समझे ना, वरना हर आदमी इंट्यूटिव होता है। तो वो intuition जो है ना उसको, और वो कैसे डेवलप होता है? meditation से, कई तरह के साउंड हीलिंग से, म्यूज़िक से, उनसे भी डेवलप होती है, क्योंकि वो वाइब्रेट करती है बॉडी को ज़ोर से।
म्यूज़िक या।
तो इस तरह की चीज़ों से है ना आ, हम और कुछ कुछ हमारी पूर्व जन्म की साधनाएं भी होती हैं, उसके कारण भी हमें बचपन से ही वो सेंसेस ऐसी हमारी हो जाती है। तो ये सब चीज़ों से ये डेवलप हो जाती है। क्लियर? तो इसका मतलब intuition नेचुरल है हमारे अंदर, जो हम यूज़ ही नहीं कर पा रहे। आज किसी भी फील्ड में आप काम करते हो तो वहाँ पे अगर आपके पास नई क्रिएटिविटी, नया इनोवेशन, न्यू आइडियाज़ नहीं है, आप क्या डेवलप करोगे? तो इसीलिए यूनिवर्स तुम्हें सब कुछ देना चाहती है। You learn the art of connecting to the universal world, universal wisdom.